वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the Art Of Living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका स्वागत है। पिछले एपिसोड में अगर आपको याद होगा तो हमने काकभूषणी की बहुत ही दिलचस्प कहानी को शुरू किया था। महर्षि वशिष्ठ जी काकभूषणी के पास जाकर जानना चाहते हैं कि वो सबसे ज्यादा आयु वाले जीव कैसे बने, किसने उन्हें आदेश दिया है उस वृक्ष पर रहने का। ये सारी बड़ी दिलचस्प कहानी आगे आज देखते हैं। भूषंडी ने कहा, इस ब्रह्मांड में महादेव है जिनका नाम है हर। ये देवताओं के देवता है। स्वर्ग के सभी देवता इनकी आराधना करते हैं। इनकी अर्धांगिनी ने इनके आधे शरीर को धारण कर रखा है। इनके सैनिक अधिकारी भूत प्रेत है। उनके चेहरे भालू, ऊंट, चूहे आदि जैसे हैं। चौदह भुवनों के प्राणियों को आहार सुलभ कराने वाली देवियां उनके सन्मुख नृत्य करती है। इनमें सबसे अधिक प्रसिद्ध थी अलम्बुसा। इसका वाहन कौवा था जिसका नाम था चंड। यह अत्यंत शक्तिशाली था और इसका रंग नीला था। भगवान शिव का यहाँ पे विश्लेषण चल रहा है। भगवान महादेव के बारे में सारी बातें चल रही है और उनके सामने अनेक देवियां जो इन चौदह जो सारे भुवन कहे जाते हैं, इन चौदह भुवनों को आहार यानी खिलाने वाली, पोषण करने वाली देवियां महादेव के सामने नृत्य करती थी। उनमें से एक का नाम था अलम्बुसा, इसका वाहन था कौवा जिसका नाम था चंड और वो नीले रंग का था।
एक बार सभी देवियां आकाश में एकत्र हुई। उन्होंने तुम्बरु देवता का अर्चन पूजन किया। तुम्बरु रुद्र का ही एक रूप है। बाएं हाथ से वे सब क्रियाएं करने लगी जो परम सत्य के प्रकटीकरण की परिचायक होती है। वे उस समय मद्य के नशे में चूर भी थी। फिर वे एक महत्वपूर्ण प्रश्न पर विचार करने लगी। प्रश्न था कि उमा के पति हर हम सबके प्रति तिरस्कारपूर्ण व्यवहार क्यों करते हैं? उन सब ने निश्चय किया कि हम सब अपनी शक्ति का प्रदर्शन इस प्रकार करेंगी कि जिससे पुनः वे पहले जैसा व्यवहार करने लगे। फिर उन्होंने उमा को अपनी जादुई शक्ति से इस प्रकार अभिभूत किया कि वह अपने स्वामी हर से अलग होकर रहने लगी। सभी देवियां आनंद से झूमती रही, कुछ मद्यपान करती रही, कुछ नृत्य करती रही, कुछ ठहाके लगाती रही, कुछ गर्जन करती रही, कुछ दौड़ती रही, कुछ गिरती पड़ती रही और कुछ मांस भक्षण करती रही। देवी ब्राह्मी की वाहन हंसनिया भी अलम्बुसा के वाहन चंड कौवे के साथ नृत्य करती रही। एक एक करके सभी ने चंड के साथ जोड़ा खाया। वे सभी नशे में ही थी। शीघ्र ही वे गर्भवती हो गई। हंसनियों ने इस संबंध में सब कुछ ब्राह्मी को भी बताया। ब्राह्मी ने हंसनियों से कहा, आप सभी के पेट में बच्चे हैं, इसलिए आप अपने कार्य का निर्वाह करने में सक्षम नहीं, इसलिए थोड़ा समय के लिए आप जहां जाना चाहे चले जाए। इतना कहकर देवी गहरे सोच में पड़ गई। समय पाकर हंसिनियों ने 21 अंडे दिए और कुछ समय के बाद वे से गए। इस प्रकार चंड कौवे के परिवार में हम 21 ने जन्म लिया। अपनी माताओं के साथ हमने देवी ब्राह्मी का अर्चन पूजन किया। उनकी कृपा से हमने आत्मज्ञान और मोक्ष प्राप्त किया। फिर हम सब लोग अपने पिता के पास गए। उन्होंने हमें गले लगाया। इसके बाद हमने देवी अलम्बुसा की पूजा अर्चना की। चंड ने कहा, बच्चों, वासना और संसक्ति की बेड़ियां तोड़कर क्या तुम दृश्य संसार रूपी जाल के बाहर हो गए हो? यदि नहीं तो आओ उस देवी की आराधना करो जिसकी कृपा से तुम ज्ञान प्राप्त कर सकोगे। हम लोगों ने उत्तर दिया, पिताजी, हमने देवी ब्राह्मी के अनुग्रह से वह ज्ञान प्राप्त कर लिया है जो प्राप्ति के योग्य है। तब हमने देवी अलम्बुसा का अर्चन पूजन किया। अपने पिता के आज्ञा अनुसार हम सभी यहाँ आ गए और इस घोंसले में रहने लगे। आज के एपिसोड में ये तो पूरी कहानी ही है जो काकभूषंडू, काकभूषंडी हमें बता रहे हैं कि उनके जीवन की कहानी, उनका जीवन कैसे हुआ। मुझे नहीं लगता इसमें ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन करने जैसा है। इस कहानी का हम ऐसे ही आनंद उठाएंगे जब तक ये चलती रहेगी। अगर इसके बीच में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम कुछ चर्चा कर सके या मुझे कुछ लगता है इसके भीतर आ, कुछ ऐसे सिंबॉलिक चीज़ें हैं जिसको हम उजागर कर सके तो हम ज़रूर करेंगे। तो पहले तो ये सारी कहानी जब तक चलती रहेगी हम उसे अच्छे से पढ़ लेंगे और फिर जो भी हो सके उस पर चर्चा करेंगे। आज के एपिसोड में तो यहीं पर रुकते हैं, अगले एपिसोड में देखते हैं इस कहानी में आगे क्या होता है। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।